हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Carewell Pharma में। तो आज हम अपनी microbiology की new unit, next unit, unit third start करेंगे। तो यूनिट सेकंड तक हम ऑलरेडी Cover कर चुके हैं, वो जाके आप चैनल के अंदर देख सकते हैं। तो चलिए अब हम यूनिट थर्ड स्टार्ट करेंगे। तो इसमें हम आज fungi के बारे में सारा कुछ डिस्कस करेंगे। तो इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में वायरस के बारे में सारा कुछ डिस्कस करेंगे। तो क्या-क्या पढ़ना है आज हमको वो देख लेते हैं। हम पहले हम पढ़ेंगे स्टडी ऑफ Morphology, मतलब morphology of fungi. फिर हम classification of fungi पढ़ेंगे, फिर हम इसका Reproduction, जिसको हम Replication भी बोलते हैं, Replication of fungi, फिर हम पढ़ेंगे Cultivation of fungi. तो चलिए देखते हैं कैसे क्या होता है। तो सबसे पहले fungi जानते हैं। तो fungi क्या है? Fungi एक यूकैरियोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, उसके अंदर ये बिलोंग करते हैं। यूकैरियोटिक हमारे कौन से होते हैं? जिसके हमारी सेल वॉल भी कंप्लीटली होती है और हमारे न्यूक्लियस, ये दोनों कंप्लीटली मतलब फुल्ली डेवलप्ड सेल होता है, वो हमारे होते हैं यूकैरियोटिक, और उसके अंदर हमारा डेवलप होता है fungi. ठीक है, अब ये fungi हमारा कीमोहेट्रोट्रॉप्स होते हैं। कीमोहेट्रोट्रॉप्स वो होते हैं जो अपनी मतलब खुद खाना नहीं बनाते हैं, खुद अपना फूड नहीं बनाते हैं, और वो ऑर्गेनिक कंपाउंड से फूड रिक्वायर करते हैं। अब ऑर्गेनिक कंपाउंड से कैसे करते हैं इसको हम जरा समझ लेते हैं। हम जानते हैं कि हमारा जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनका जो मेन सोर्स है वो क्या होता है? कार्बन सोर्स। उनकी एनर्जी का मेन सोर्स होता है कार्बन। और ऑर्गेनिक कंपाउंड हमारे कौन से होते हैं? Those compound which contain carbon. तो ऑर्गेनिक कंपाउंड हमारे वो होते हैं जो कार्बन को कंटेन करते हैं। तो सिंपल क्या है कि ये ऑर्गेनिक कंपाउंड से fungi जो अपना फूड बनाते हैं, क्योंकि ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर हमारे होते हैं कार्बन, और कार्बन इनका क्या है? मेन सोर्स है, मेन एनर्जी। और कार्बन ही है, आप भी देख सकते हैं, हम लोग भी हैं, तो हमारे लिए सबसे मेन क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट और ग्लूकोज। और ग्लूकोज क्या फॉर्मूला आप देखो क्या है, सी से शुरू होता है ना। तो हमारा कार्बन बहुत ही मेन इंपॉर्टेंट सोर्स है एनर्जी के लिए। अब हमारा क्या है कि fungi are aerobic in nature. Fungi जो होते हैं एरोबिक होते हैं, मतलब इनको ऑक्सीजन चाहिए अपने आप को ग्रोथ करने के लिए। लेकिन कुछ ईस्ट, जैसे ईस्ट हमारे इसके fungi के अंदर आते हैं, तो कुछ ईस्ट होते हैं वो क्या होते हैं? एनारोबिक होते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि fungi जो है वो एरोबिक भी हैं और एनारोबिक भी हैं, क्योंकि इसमें कुछ ईस्ट आते हैं, सम ईस्ट, सारे ईस्ट नहीं, कुछ ईस्ट होते हैं जो क्या होते हैं? एनारोबिक होते हैं। इसके बाद ये मतलब अपने आप को रिप्रोड्यूस कैसे करते हैं, ये असेक्सुअली भी करते हैं, सेक्सुअली भी करते हैं, बोथ प्रोसेस से अपने आप को रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। इनको हम अभी अंदर जाके डिस्कस करेंगे। उसके बाद ये हमारे यूनिसेलुलर भी होते हैं और मल्टी सेलुलर। वैसे ये मल्टी सेलुलर होते हैं, लेकिन जो हमारा ईस्ट होता है ये हमारा ये समझ लीजिए एक्सेप्शनल है, इसमें जो हमारा क्या होता है यूनिसेलुलर। अब जो हम जो fungi के बारे में हम जो हम डिस्कस करते हैं, स्टडी करते हैं, उसको हम बोलते हैं माइकोलॉजी, यानी कि the branch of science which deal with the study of fungi is called mycology. यानी कि अभी हम जो पढ़ रहे हैं वो हमारी क्या है, माइकोलॉजी। तो चलिए अब हम इसके वो जान लेते हैं Morphology. तो डिपेंडिंग ऑन सेल Morphology, मतलब fungi की Morphology के हिसाब से हमारा जो fungi है वो चार भागों में डिवाइड है, moulds, yeast, yeast like fungi and dimorphic fungi. तो चलिए एक एक करके इन चारों को समझ लेते हैं। तो मोल्ड्स क्या होते हैं हमारे? तो मोल्ड्स हमारे वो होते हैं जो मतलब जिनके पास माइसीलिया और हाइफे इन चीज़ों को वो फॉर्म करते हैं, जिसको हम बोलते हैं फिलामेंटस fungi.
अब हम इस चीज़ को समझते हैं हाइपी क्या है कि the body of moulds consist of long filaments of cell join together, these filaments called hyphae. मतलब क्या है कि लॉन्ग चेन टाइप आप समझ सकते हैं, फिलामेंट है सेल की, आप देख लीजिए, इससे आपको इजी लगेगा। तो ये हमारा है फंजाई, तो ये मतलब मॉल्स हैं, मॉल्स की फॉर्म में ये एक हमारा सेप्टेट है छोटा वाला, उसकी फॉर्म में। तो क्या है यहाँ पे देखिए, ये हमारे क्या है सेल है, तो ये सेल लॉन्ग फॉर्म की चेन में डिवाइड है, मल्टी सेलुलर है, देखिए, और ये बहुत सारे न्यूक्लियस भी बने हुए हैं। तो आप यहाँ देख के ही समझ रहे होंगे, और इसी को हम बोलते हैं हैप। ये हमारी जो निकल रही है ब्रांचेस लॉन्ग फिलामेंट, इन्हीं को हम बोलते हैं हाइप। ठीक है फ्रेंड्स, अब क्या है कि it contain multiple identical nucleus, multiple बहुत सारे देखिए वन टू थ्री बहुत सारे हैं। इसके बाद क्या है कि इसकी हम पहचान कैसे करते हैं, तो जो हमारा कल्चर मीडिया होगा जिस पे ये हमारे फंजाई मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म फंजाई वाले आएंगे, तो उसमें ये क्या होगा कि ये black colour, green colour, brown colour, orange colour और पिंक कलर, ये कलर की फ्यूजी अपीयरेंस यहाँ पे हमें दिखाई देगी ऐसे ऐसे, तो हम पहचान लेंगे कि ये हमारे फन, वो हैं फंजाई हैं, कौन से वाले, मॉल्स फंजाई हैं, जिसको हम फ्लैशी फंजाई भी बोलते हैं। तो चलिए अब हम अपना नेक्स्ट यहाँ पे देख लेते हैं कि इसको स्ट्रिक्टली एरोबिक होता है, मतलब इसको ऑक्सीजन चाहिए चाहिए अपनी ग्रोथ के लिए। और इसका जो बेस्ट ऑप्टिमम टेम्परेचर है, ऑप्टिमम टेम्परेचर हम समझते हैं वो टेम्परेचर जिसमें कोई भी बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई ग्रो करे बहुत ही अच्छे से, तो उस टेम्परेचर को हम बोलते हैं ऑप्टिमम टेम्परेचर। और इसका ऑप्टिमम टेम्परेचर है 22 से 28 डिग्री सेल्सियस। इसके बाद ये अपने आप को रिप्रोड्यूस करता है स्मॉल पोर्स के द्वारा, which can be either sexual और एसेक्सुअल, मतलब ये सेक्सुअल पोर्स, स्पोर्स और एसेक्सुअल स्पोर्स दोनों के द्वारा अपने आप को रिप्रोड्यूस कर सकता है। अब स्पोर क्या होते हैं इसको हम अभी डिस्कस करते हैं। तो हमारा यहाँ पे ये हमारा हो गया। अब हम इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं क्या है। एक ये है कि ये हमारी जो स्पीसीज होती हैं, ये वाली फंजाई मॉल्स वाली, ये हमारी एंजाइम की प्रोडक्शन में हेल्प करती हैं और एंटीबायोटिक एंटीबायोटिक बनाना वगैरह बनाने में भी बहुत हेल्प करती हैं। अब एग्जाम्पल इसके देख लेते हैं हमारे क्या है, तो एस्परगिल्लस नाइगर, एक एस्परगिल्लस फ्यूमिगेट्स है और पेनिसिलियम नोटालम। तो अगर आपको याद करना है कोई एक आध, तो ये दोनों वो हैं, तो आप कुछ ऐसा मतलब एग्जाम्पल पकड़िए जो आपसे थोड़ा मिलता जुलता हो। जैसे यहाँ पे हमारे देखें तो पेनिसिलियम, तो हमने पेनिसिलियन का नाम पहले से पहले नाम सुना है, इससे मिलता जुलता, तो हम इसको ईजिली याद कर सकते हैं, जिससे आपको ये अच्छे से याद रहेगा एंड तक। तो हमारा एग्जाम्पल यहाँ पे हम याद रखेंगे पेनिसिलियम नोटालम। चलिए अब हम दूसरा अपना देखते हैं ईस्ट। तो ईस्ट क्या होते हैं, ये राउंड, ओवल और इलोंगेटेड यूनिसेलुलर फंजाई होते हैं, मतलब ये एक सेल वाले फंजाई होते हैं, गोल कलर में होते हैं, राउंड ओवल मतलब अंडे की शेप में होते हैं, ठीक है, यानी कि आप देख सकते हैं। तो ये हम कह सकते हैं इस शेप में ही हमारे होते हैं फंजाई। अब ये अपने आप को प्रोड्यूस कैसे करते हैं, तो इस ये अपने आप को बडिंग प्रोसेस से प्रोड्यूस करते हैं। अब बडिंग प्रोसेस क्या होती है, यहाँ पे आप देखिए कि ये एक सेल है, आप डायग्राम से ही समझ रहे होंगे कि क्या है बडिंग। तो ये सेल है, ये हमारी असेक्सुअल प्रोसेस है, क्योंकि इसमें सिंगल सेल है, उसी से ये अपने आप को प्रोड्यूस कर रहे हैं। आप देख रहे हैं यूनिसेलुलर मतलब एक सेल।
तो यहाँ से ये हमारा क्या होगा, यहाँ से थोड़ा सा ये हमारा इलोंगेट होगा, इलोंगेट मतलब खिंचेगा थोड़ा, फिर ये और यहाँ खिंचेगा और फाइनली हमारा क्या हो जाएगा अलग, और हमारा ये हो जाएगी पेरेंट सेल, ये हमारी डॉटर सेल, मतलब यहाँ से ये सेल हमारा प्रोड्यूस हो गया। तो इस सेल से हमारे ये दो बन गए, तो इसी को हम बोलते हैं बडिंग प्रोसेस, और इसी के द्वारा हमारे जो ईस्ट होते हैं वो अपने आप को रिप्रोड्यूस करते हैं। ठीक है फ्रेंड, अब ये हमारा कैसे फॉर्म करता है इस चीज़ को हम देख लेते हैं। तो ये हमारा white circular smooth creamy colony surface पे फिर करता है। जैसे हमारा ये कल्चर मीडिया है तो उसने जो की थी वो कलर, और इसका कलर क्या होता है कि ये व्हाइट कलर के होंगे, व्हाइट कलर के सर्कुलर होंगे, स्मूथ थोड़े दिखाई देंगे और क्रीमी टाइप होंगे, क्रीम जैसे व्हाइट कलर क्रीम जैसा होता है ना, वो हमारे कल्चर मीडिया की सरफेस पे जहाँ दिखाई देंगे तो हम समझ जाएंगे कि ये हमारे क्या है, ईस्ट है। इसके बाद ये हमारे क्या होते हैं, एरोबिक होते हैं, मतलब ये ना ऑक्सीजन चाहिए, लेकिन कुछ कुछ ऐसे होते हैं जो हमारे एनारोबिक भी होते हैं। इसके बाद क्या है कि इनका ऑप्टिमम टेम्परेचर क्या है, जो इनको मतलब बेस्ट ग्रोथ दे वो हमारा है 32 से 37 डिग्री सेल्सियस। इसके बाद ईस्ट जो है वो हमारे इथेनॉल प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं और बेकरी इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। बेकरी इंडस्ट्री में अगर आप देखते हैं ना, दूध दही वाले जो इंडस्ट्री होती है तो दही वगैरह बनाने में भी हम इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा हेल्प होती है। अब एग्जाम्पल इसके देख लेते हैं तो सैक्रोमाइसस सेरेबिसस है और एक हमारा ये क्रिप्टोकोकस नियोफॉर्मन। तो इसमें हमारा ये थोड़ा सिंपल है, तो हम आप फ्रेंड्स एक एग्जाम्पल तो जरूर याद रखिए, जो आपको सिंपल लगे कोई भी, पर एक आप जरूर याद रखिए। तो आप यहाँ पे याद रख सकते हैं क्रिप्टोकोकस नियोफॉर्मन, ये हमारा ज़्यादा हार्ड नहीं है। अब हमारा तीसरा है ईस्ट लाइक फंजाई। तो यहाँ आप नाम से समझ रहे होंगे कि ईस्ट लाइक इसके जैसा फंजाई है, इसकी तरह मोल्ड की तरह है। तो इसमें होता क्या है कि जैसे हमारा सिंपल ईस्ट ये होता है तो ये क्या करता है, अपने आप को इलोंगेट करके प्रोड्यूस होता है। लेकिन यहाँ पे होता क्या है, आप यहाँ डायग्राम से समझिए कि जैसे ये हमारा एक ईस्ट है और इसने जब अपने आप को प्रोड्यूस करना है तो ये प्रोड्यूस होगा तो ऐसे ये निकालेगा अपने आप को थोड़ा थोड़ा। फिर होता क्या है कि ये हमारा यहाँ से निकल पूरा मतलब इससे अलग नहीं हो पाता है और हमारा ये भी इलोंगेट होने लगता है, ये भी प्रोड्यूस करने लगता है। ऐसे कि ये हमारा सेल है, ये हमारा पूरा अलग नहीं हो पाया और इसमें से फर्दर हमारी निकलने लगी, इलोंगेट होने लगा। फिर हमारा ये भी पूरा नहीं अलग हो पाएगा और इसमें से भी निकलने लगेगी और इसमें से भी निकलने लगेगी, यहाँ से भी। मतलब क्या है कि ये ऐसे कर करके पूरा प्रोड्यूस होने लगता है और हमारे ये डिटैच नहीं हो पाते, मतलब अलग नहीं हो पाते पेरेंट सेल से हमारी डॉटर सेल। यही हमारा सिंपल क्या है, ईस्ट लाइक फंजाई। इसको हम लिखेंगे कैसे कि in some yeast like Candida albicans, Candida Candida albicans जैसे ये कुछ ईस्ट होते हैं जो इस चीज को प्रोड्यूस करते हैं। तो होता क्या है कि द बड रिमेन अटैच, जो हमारी ये निकलती है इसको हम बड बोलते हैं। ये क्या होती है, remain attach to the mother cell, जो हमारी मदर सेल है पुरानी उसके साथ अटैच भी रह जाती है और ये आगे भी बढ़ती है। फिर हमारे इसमें भी सेम वही प्रोसेस है, ये भी आगे बढ़ती है और अटैच भी रह जाती है पिछले से। तो हमारी ये एक चैन की तरह पूरे फॉर्म हो जाती है, जैसे आप देखिए यहाँ पे जो लंबी फॉर्म है उसी तरह ये फॉर्म हो जाती है, इसलिए इसको ये नाम दिया गया है, जिसको हम बोलते हैं सूडो हाइफे।
सूडो का मतलब आप समझ सकते हैं ना, कुछ नकली वैसा टाइप होता है, नकली सा गलत सा, उसी तरह यहाँ पे ये फॉर्म हो गया है हाइफे की तरह। ठीक है फ्रेंड्स, अब क्या होता है कि ये हमारी किस तरह की कॉलोनी प्रोड्यूस करती है यहाँ पे, जिस समय ये पहचान में आती है तो ये देती है मॉइस्ट क्रीमी कलर्ड कॉलोनी जो इस सरफेस मीडिया के इस पर प्रेजेंट होती है। तो हम इससे समझ जाते हैं कि ये हमारे क्या है, ईस्ट लाइक फंजाई। अब हमारे ये दो यहाँ पे कंप्लीट हो गए। हमारा चौथा हमारा यहाँ पे है डाईमॉर्फिक फंजाई। अब डाईमॉर्फिक फंजाई से हम समझ सकते हैं दो, मतलब क्या है कि यहाँ ये हमारे जो पैथोजेनिक स्पीसीज होते हैं, जैसे कुछ फंजाई होते हैं पैथोजेनेसिस, पैथोजेनिक हम समझ सकते हैं जो हमारी डिजीज कॉज करते हैं, मतलब जो हमको बीमार करते हैं, वो वाले फंजाई यहाँ पे होते हैं। तो वो फंजाई क्या करते हैं, दो रूप में मतलब अपने आप को ग्रोथ करते हैं, या तो वो मोल्ड के रूप में या ईस्ट के रूप में, मतलब ये या तो मोल्ड भी हो सकते हैं या ईस्ट भी हो सकते हैं। अब ये क्या करते हैं, ये टेम्परेचर डिपेंडेंट होते हैं, मतलब टेम्परेचर पे डिपेंड करते हैं। जैसे अगर इन्हें 25 डिग्री सेल्सियस मिलता है तो तो ये हमारे मोल्ड फॉर्म में ग्रोथ करेंगे, मोल्ड लाइक, और अगर इन्हें 37 डिग्री सेल्सियस मिलता है तो हमारे ये करते हैं ईस्ट लाइक ग्रोथ। तो इसलिए इसको हम डाईमॉर्फिज्म कहते हैं, क्योंकि ये दोनों तरह के क्राइटेरिया को शो करते हैं। एग्जाम्पल इसके क्या है, म्यूकोरॉक्सी है, हिस्टोप्लाज्म कैप्सुलेटम, इसका ये नाम थोड़ा सिंपल वैसा लग रहा है कि हिस्टोप्लाज्म कैप्सुलेटम, तो आप इस चीज को याद रख सकते हैं। अब हमारी क्लासिफिकेशन कुछ सिस्टमेटिक बेसिक पे होती है, यानी कि हम कह सकते हैं सेक्सुअल स्पोर फॉर्मेशन पे, वो हमने उसकी Morphology के बेस पे देखी थी, Morphology देखी। अब हम इसकी समझेंगे ये वाली क्लासिफिकेशन। तो ये चार टाइप से होती है हमारी, जाइगोमाइसीट्स, दूसरी हमारी है एस्कोमाइसीट्स, तीसरी हमारी बेसिडियोमाइसीट्स एंड चौथी हमारी है ड्यूटेरोमाइसीट्स, जिसको हम फंजाई इम्परफेक्टी भी बोलते हैं, इम्परफेक्टनेस होती है इसमें। तो हमारा पहला है जाइगोमाइसीट्स। इस चीज में क्या है कि जो हमारी फंजाई होती है वो नॉन सेप्टेड हाइफे, मतलब यहाँ पे हमने ये डायग्राम देखा था, ये नॉन सेप्टेड हाइफे इस तरह की हमारी कुछ संरचना को फॉर्म करती है। अब ये हमारे होते हैं और ये हमारे क्या होते हैं, एसेक्सुअल स्पोर्स को शो करते हैं। तो ये हमारे एसेक्सुअल स्पोर्स को फॉर्म करते हैं। अब सेक्सुअल स्पोर, असेक्सुअल स्पोर, इस चीज़ों को हम समझ लेते हैं। तो हमारे जैसे ये सेक्सुअल स्पोर, ये हमारे स्पोर पूरे सेम होते हैं। अब जो सेक्सुअल स्पोर्स होते हैं उसमें क्या होता है, स्पोर्स हमारी क्या चीज़ है इसको समझ लेते हैं। तो जो हमारे स्पोर्स होते हैं ये छोटे इस तरह के होते हैं किसी भी बैक्टीरिया वायरस के अंदर, जो हमारे Reproduction के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। मतलब यही वो चीज़ होती है जो क्या करेंगी, किसी सेल को रिप्रोड्यूस करेंगी, मतलब एक से दो बनाएंगी, दो से चार बनाएंगी। तो ये हमारी क्या होती है, स्पोर्स। तो हमारी स्पोर्स ही वो चीज़ होती है जो इस चीज़ को रिस्पॉन्सिबल होती है Reproduction के लिए। अब क्या है यहाँ पे कि इसमें ये हमारे एसेक्सुअल स्पोर्स को मतलब फॉर्म करते हैं, जिसको हम स्पेरेंगियोस्फीयर भी बोलते हैं, जो क्या करती है, सैक लाइक स्ट्रक्चर की होती है। सैक लाइक स्ट्रक्चर, सैक आप जानते हैं ऐसे करके बीज की तरह, ये हमारी होती है सैक लाइक स्ट्रक्चर। तो इस स्ट्रक्चर की तरह ये हमारे एसेक्सुअल स्पोर्स को फॉर्म करता है। एसेक्सुअल है इसका मतलब क्या है कि ये अपने आप को बडिंग के द्वारा एक से दो करेंगे बडिंग के द्वारा। ठीक है फ्रेंड, अब हमारे ये यहाँ पे हो गई है। एग्जाम्पल इसके क्या है, रिजोपस हो गया, अब म्यूकर हो गया, एसेक्ट्रा। अब हमारा दूसरा है एस्कोमाइसीट। ये क्या करती है, ये हमारे सेक्सुअल स्पोर्स को मतलब फॉर्म करती है, जो भी हमारे सैक लाइक स्ट्रक्चर की तरह होते हैं, जिसको हम बोलते हैं एस्कोपोरस। और जो हमारा सैक, जो हमारे सैक लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म होते हैं उसको हम बोलते हैं एस्कस। मतलब आप ये समझिए कि हमारे ये सेक्सुअल पूरे स्पेयर फॉर्म हो रहे हैं जो हमारे इस शेप में है, और ये हमारे सैक लाइक फॉर्म है। तो हमारे जो पूरे फॉर्म हो रहे हैं इस चीज़ को हम बोलेंगे एस्कोपोरस। और जो हमारे ये सैक हैं, इन सैक का नाम है यहाँ पे एस्कस। ठीक है फ्रेंड, सिंपल ये है। और ये हमारे ईस्ट और मोल्ड्स दोनों की मतलब फॉर्म, दोनों फॉर्म करते हैं इस चीज़ को। एग्जाम्पल इसका हिस्टोप्लाज्म है, क्योंकि ये देखिए हमारा इसका एग्जाम्पल था हिस्टोप्लाज्म और कैंडिडा। अब हमारा तीसरा है बेसिडियोमाइसीट्स। अब बेसिडियोमाइसीट्स क्या होते हैं, they produce sexually and form septate hyphae, मतलब ये हमारे सेक्सुअली स्पोर को फॉर्म करते हैं। कैसे होते हैं इस चीज़ को हम अभी समझ लेते हैं। जैसे इसका एग्जाम्पल अगर आप समझें तो आपको ये बहुत ईजी लगेगा। इसका एग्जाम्पल है मशरूम। अब होता क्या है, जैसे ये समझिए, ये हमारा है मशरूम एक, तो मशरूम में इस जगह से जो इसकी टिप है, मतलब सबसे ऊपर से बॉर्न ऑन द टिप्स के हमारे जो हमारे ये हैं बेसिडियो स्पोर्स फॉर्म होने लगते हैं। तो हमारे ये ऐसे करके फॉर्म होंगे, ये हमारे यहाँ निकलेंगे, ये ऐसे निकलेंगे, और ये हमारे यहाँ पे हमारे ये फॉर्म होने लगेगा, ये हमारे यहाँ पे फॉर्म होने लगेंगे, ये फॉर्म होने लगेंगे। और नेक्स्ट स्लाइड में हम यहाँ देखेंगे ये हमारे पूरे हैं और ये हमारे अलग अलग ये चारों निकल के हमारे ये फॉर्म हो जाते हैं। और ये क्या करते हैं फिर Reproduction किसी और के मशरूम में जाके उनमें ये साथ सेक्सुअल Reproduction करके और हमारा न्यू जो हमारे न्यू फंजाई होते हैं वो प्रोड्यूस होते हैं। ये हमारे क्या है बेसिडियोमाइसीट, और इसीलिए हम इसको बोलते हैं सेक्सुअली Reproduction, क्योंकि ये सेक्सुअली हो रहे हैं, मतलब एक के दूसरे में जा रहे हैं। और असेक्सुअली क्या होते हैं कि उसी को मतलब और कोई नहीं है, सिंगल सेल है, वो अपने आप को ऐसे कर करके और दो भागों में डिवाइड कर लेता है, खुद को मतलब रिप्रोड्यूस करता है। सिंपल है। और हमारा चौथा यहाँ पे है फंजाई इम्परफेक्टी। अब इम्परफेक्टी वर्ड से ही हम समझ रहे हैं क्या है कि इसमें कुछ इम्परफेक्टनेस है, मतलब कुछ कमी है। तो ये क्या होता है कि इसकी जो मतलब consist of group of fungi whose sexual features are not identify, मतलब इसको हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाए हैं कि ये असेक्सुअल है कि सेक्सुअल है। ठीक है फ्रेंड, अब ये हमारे दोनों को ग्रो करता है, मॉल्ड्स को भी ग्रो करता है और ईस्ट को भी ग्रो करता है। इसके बाद ये हमारे जो मेडिकल इंपॉर्टेंस वगैरह होती है उस चीज़ में ये बहुत हेल्पफुल होता है। अब कैकिडियो इमिट्स, ये हमारे क्या है, ये इसके एग्जाम्पल है, और एक है कैंडिडा एब्लिकेंस। सिंपल फ्रेंड्स है। अब हम इसका तीसरा देखते हैं Reproduction of fungi. तो इसमें कैसे हम देखेंगे फंजाई अपने आप को कैसे रिप्रोड्यूस करता है, तो ये सेक्सुअली और असेक्सुअली दोनों तरीके से अपने आप को रिप्रोड्यूस करता है। सबसे पहले हम देखते हैं सेक्सुअली Reproduction कैसे करते हैं। तो इन दिस Reproduction, इसको हम Replication भी बोलते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना कभी। तो इसमें क्या होता है, सेक्सुअल स्पोर्स का फॉर्म होता है। अब सिंपल है कि हमारे पास दो तरह के स्पोर्स है, एक सेक्सुअल स्पोर्स है और एक हमारे थे सेक्सुअल स्पोर्स।
ठीक है फ्रेंड, अब हमें अगर सेक्सुअल Reproduction चाहिए तो हमको कौन सा चाहिए, सेक्सुअल स्पोर्स का हमारा फॉर्म होना जरूरी है। तो अगर हम उसको फॉर्म कर देते तो हमारे ये क्या होंगे, मतलब सेक्सुअल Reproduction हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या है कि ये इसमें क्या होता है कि फ्यूजन ऑफ सेल के द्वारा ये क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, और इसमें हमारी मियोसिस प्रोसेस के द्वारा होते हैं। अब मियोसिस प्रोसेस हम फ्रेंड ऑलरेडी जानते हैं कि हमारे एक्स और वाई ये दो सेलों के द्वारा मिलकर हमारे क्रोमोसोम अटैच होकर हमारी क्या होती थी, मतलब जो हमारे सेल बनते थे न्यू बेबी सेल, जो डॉटर सेल बनता था वो न्यू बनता था। तो वही प्रोसेस यहाँ Fungi में हो रही है। तो यहाँ पे होगी कैसे, मियोसिस के द्वारा हो रही, समझ लेते कैसे कि टू डिफरेंट सेल, एक मेल का एक फीमेल का, फ्यूज जो अपन में फ्यूज होता है जिसको हम बोलते हैं प्लाज्मोगेमी। उसके बाद क्या होता है, then further fusion of two nucleus, फिर उन सेल के अंदर के न्यूक्लियस, जैसे ये दो सेल हैं, एग्जाम्पल समझिए आप समझने के लिए, ये आपस में क्या हुए, फ्यूज हुए और हमारे ये ऐसे हो गए। इसके बाद इनके अंदर हमारे ये न्यूक्लियस हैं, ये अभी आपस में नहीं टकराए हैं। उसके बाद then further fusion of two nucleus, उसके बाद इनके न्यूक्लियस, जैसे ये हमारे ऐसे हो गए सेल और इनके ये न्यूक्लियस भी आपस में टकरा गए। तो क्या है कि further fusion of two nucleus called karyogamy, तो इनके न्यूक्लियस भी फर्दर आपस में टकरा गए। As a result zygote is form, इनके रिजल्ट में एक पूरा ये क्या होता है, जाइगोट फॉर्म हो जाता है, और ये जाइगोट हमारा फर्दर क्या करता है, सेक्सुअल स्पोर्स बनाता है। ये हमारे सेक्सुअल स्पोर पूरे फॉर्म हो जाते हैं, और ये सेक्सुअल स्पोर्स क्या करते हैं, फिर बाद में जाके हमारे सेल रिप्रोड्यूस में काम आते हैं, मतलब यही सेल रिप्रोड्यूस करते हैं। अब कैसे हमारे जैसे एस्कोपोरस, बेसिडियोस्पोर, जाइगोस्पोर जो हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़े थे इसके, यानी कि यहाँ पे हमने संरचना पढ़ी थी, उसमें ये क्या थे हमारे, मतलब यही थे एस्कोपोरस जो हमारे क्या थे, सेक्सुअल Reproduction वाले थे, सेक्सुअल स्पोर्स थे। इसके बाद हम इसमें असेक्सुअल Reproduction देते हैं, तो इसमें क्या होता है कि in this reproduction asexual spores are produce by mitosis, mitosis मतलब इसमें असेक्सुअल स्पोर्स हमारे फॉर्म होंगे। और ये हमारे किस किस से होते हैं, एक वेजिटेटिव स्पोर्स के जरिए, एक होते हैं एरियल स्पोर्स। तो वेजिटेटिव में हमारे आते हैं ब्लास्टोस्पोर्स, आर्थ्रोस्पोर्स, क्लैमिडोस्पोर्स, ये हमारे तीन हैं। तो ब्लास्टोस्पोर सबसे पहले हम समझते हैं कि these are form by budding from parent cell as in yeast, मतलब सिंपल है कि कोई ईस्ट है उसमें हमारे ये पेरेंट सेल है, तो इसके द्वारा बडिंग प्रोसेस, जो हमने बडिंग प्रोसेस पहले ही देखी थी, तो ये क्या होते हैं हमारे, ये देखिए बडिंग प्रोसेस के जरिए हमारे ये क्या करते हैं, आपस में स्पोर्स फॉर्म करते हैं रिप्रोड्यूस होके। इसके बाद हमारी दूसरी यहाँ पे है आर्थ्रोस्पोर, तो ये क्या है, these are form by segmentation of condensation of hyphae. जो हमारे यहाँ पे आप डायग्राम समझिए, ये हमारी क्या हो रही है, बडिंग, यहाँ से देखिए ये बढ़ रही है। इसके बाद ये आर्थ्रोस्पोर है कि यहाँ पे देखिए ये हमारी फर्मेंटेशन होके और ये ईस्ट हमारे जो हाइफ हैं इनके जरिए हमारे यहाँ पे निकल रही हैं और नए स्पोर्स हमारे फॉर्म हो रहे हैं। इसके बाद हमारी क्लेमिडोस्पोर, ये क्या होती है कि they are thick walled resting spore develop by rounding up and thickening of hyphal segment, मतलब ये हमारा पूरा एक थिक बाल की पूरी बनी हुई एक स्पोर है जिसमें हमारे ये गोल गोल राउंड शेप में आके और हमारे यहाँ से ये डेवलप होने लग जाते हैं स्पोर। तो यही हमारी क्या है, क्लेमाइडोस्पोर्स। ये आप सिंपल डायग्राम अगर आप ये चाहें तो बना सकते हैं, इससे बहुत एग्जाम में आपको नंबर पे इफेक्ट पड़ेगा।
अब हमारा दूसरा यहाँ पे देखिए एरियल स्पोर्स, इसमें क्या होता है कैनिडियो स्पोर्स। ये क्या चीज है कि spores borne externally on the side और tips of hyphae are called conidiospores और कैनिडियो सॉरी कॉनिडिया। तो इसमें होता क्या है कि जैसे हमारा ये कोई सेल है, आप समझिए ये हमारा कोई पूरा एक्सटर्नली सेल है, तो इसके एक्सटर्नली भाग यहाँ से हमारे स्पोर फॉर्म होने लगते हैं और इन्हीं को हम बोलते हैं कॉनिडिया और इसी को हम बोलते हैं कॉनिडियो स्पोर्स। ये यहाँ पे फॉर्म होते हैं। ये हमारे दो तरह के होते हैं, माइक्रो कॉनिडिया और मैक्रो कॉनिडिया। माइक्रो मतलब conidia are small and simple, मतलब इनका जो साइज है वो स्मॉल होगा तो माइक्रो से नाम से समझ रहे हैं, और मैक्रो मतलब लार्ज होगा। तो ये हमारे यहाँ फॉर्म होते हैं जिसको हम यहाँ पर बोलते हैं एरियल स्पोर्स। अब हमारा Cultivation of fungi एक नया एक सैंपल रह गया है। इसमें हम समझते हैं जो हमारा फंजाई है उसको मतलब हम आइडेंटिफाई कैसे करेंगे और फिर उसको सेपरेट करके ग्रो कैसे करेंगे। तो हमारा क्या होता है कि हमारा कोई एक कल्चर मीडिया है और इसमें हमने फंजाई को ग्रो कराना है पूरा अच्छे से। और फंजाई हमारा किस किस में काम आता है हम देख ही चुके हैं, दूध दही वगैरह बनाने में काम आता है, कुछ दवाइयाँ बनाने में काम आता है, एल्को इथेनॉल वगैरह बना रहे थे, इसलिए हम क्या करते हैं इसको ग्रो कराते हैं। तो अब इसकी पहले पहचान भी करेंगे तो कैसे कर सकते हैं इस चीज़ को हम देखते हैं। तो हमारा एक अगार आता है सेबियोरॉड अगार। तो ये क्या होता है, agar growth medium containing peptone containing ये अगार होता है। इसके बाद इसको हम कल्टीवेट करने के लिए यूज करते हैं बहुत सारे फंजाई वगैरह को, और इसमें हमारा फंजाई जो है ग्रोथ भी करता है। तो क्या है कि it has ability for research and clinical care. और ये हमारी क्या है, जब हम इसमें फॉर्म कर लेते हैं तो इसके बाद ये एबिलिटी होती है कि हम इसमें जो फंजाई को यूज करेंगे वो हमारा रिसर्च वगैरह जब हम कोई स्टडी करते हैं रिसर्च करते हैं उसमें हम इसका यूज कर सकते हैं, और क्लिनिकल केयर मतलब दवाई वगैरह इन चीज़ों में हम इसका यूज कर सकते हैं। इसको डेवलप किया था रेमंड सेवररॉड ने 1892 में, इसलिए इसका नाम हमारा है सेवरॉड अगार। उसके बाद क्या है कि इसको मतलब इनक्यूबेट करने के लिए हमें टेम्परेचर कितना चाहिए, तो standard temperature for incubation of fungi thirty degree Celsius, इसको 30 डिग्री सेल्सियस चाहिए। इसके बाद हम इसको ह्यूमिडिफाई एनवायरनमेंट में 21 डे के लिए रख देते हैं। उसके बाद आफ्टर 21 डे 21 दिन जैसे ही कंप्लीट होते हैं हमारी जो फंजाई की कॉलोनी है वो हमारी कल्चर मीडिया पे फॉर्म हो जाती है और हमारा जो मीडियम वो उसमें है वो ग्रोथ हो जाता है। और इसमें हम कौन कौन से मीडिया यूज करते हैं, जैसे brain heart infusion, B H I agar हो गया, उसके बाद जीज पैक अगार, बहुत सारे और भी मीडिया हैं। तो यहाँ तक हमारा ये कल्टीवेशन ऑफ एनरोब हो गया और हमारे चारों टॉपिक आज के यहाँ पे Cover हो गए हैं फंजाई के। तो I hope आप लोगों को पूरी वीडियो समझ आई होगी और थोड़ी लेंदी हो गई इसके लिए सॉरी। चलिए तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम वायरस के बारे में सारा कुछ Cover करेंगे। तो इसके नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां जाके आप नोट्स ले सकते हैं। नहीं मिले तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, कोई सी वीडियो चाहिए आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। इसके बाद आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें आगे की वीडियोज़ के लिए। और whatsapp group, Telegram group सारा कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.